मुक्तार अंसारी की मौक्स की जो रिपोर्ट है वो शासन को भीजी गई उसमें जो है रिपोर्ट है आजके हम बताये आपको यह बड़ा सम्मेदन शील मुद्दा है और इस पर आप लोग बहुत इंट्रेश्टेट होते हैं जो पच्छ सरकार या उनकी एजनसी की तरफ से आपको प्राप्त होता है आप लिखते हो हम कभी उस पे इतराज करने नहीं आते हुआ हमने उस समय भी अर्थ था वो सरकार की गोद में पल रहे देश के सबसे बड़े माफिया सरगना को बचाने का एक प्रियास था और उसकी उसके विरुद्ध जो मुकदमा है मुक्तार अंसारी के गवाही के बाद अब उसके भविश को कुछ कहा नहीं जा सकता था वो कानून उसको डड़ दे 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 था तो उस केस के सारे गवाहों को तो मुल्जिम बना के जूटे मुकदमें पसा दिया गया एक स्टोरी है 15 जुलाई सन 2001 की और उसी दिन पुलिस एफायान लिखती है और सारे कारवाई होती है और एक स्टोरी 23 बरस के बाद लिखी जाती है उसी घटना के कि वो सब जूटी है असली तो यह है को उसको घर से लाके इन लोगों ने यहां मार दिया था और उसको वहां फेक दिया और और उसी स्टोरी के धार पे चलके सारे गवाहों को पकड़ कर जो गोलियों से जख्मी है जेल में डाला गया तब जेल में बंद है आज भी जेल में बंद है चारशीट लग गई एसाइटी का कठन करके चारशीट हो गई एक एक गवाह को विवस किया गया कि आप मत कवाही पीजिये, वो हमारी सरकार के द्वारा पाला गया एक माफिय सरकना है, और ऐसे लोग और ऐसी विवस्ता, अगर नैतिक्ता की बात, कानून विवस्ता की बात करती है, तो मैं समझता हूँ कि इस से बड़ा जूट हो कुछ को नहीं है, मैंने, मैंने कहा है कि मानिय सर्वोच न्यायले में उस घटना के घटनने से पहले याचका दाकिल है, और उसमें ये सारा घटना करम ऐसे किया जाएगा, अनजाम दिया जाएगा, इसके बारे में कहा गया है, और सुरक्षा की मांग ही गई है, मानिये सर्वोच न्याले ने उत्तर प्रदेश सरकार से जवाब मांग लिया, उत्तर प्रदेश सरकार ने वहाँ जाके हलफ नामा दिया, कि ये चाक चोबंद बेवस्था है यतने कैमेरे लगे हैं यतने डिप्पी गेलर यतने जेलर यतना ये अब वो खानों का उनका टेस्ट अलग और मेडिकल फेसल्टी अलग सारी चीज़े वहां मैटर सब जुदिस है कहा गया है कि चुनाओ के दौरान इनकी हत्या होगी क्योंकि उसका लाब चुनाओ में लेना है तो मानिय सर्वोच नयाय लेकिन नयाय दीश ने कहा कि हम इसको चुनाओ बात सुनेंगे और डाइरेक्शन दिया कि कोई अन्होनी घटना नहीं घटनी चाहिए यह उत्तर प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी होगी और उसके बाद भी घटना घट भी आप पता यह ने जरा सा इत्ते सीनियर पतकार हो मुझे बताते हुए शरम आ रही है भारत में एक भी कश्टोडियल देथ हुई हो वक्तार अंसारी की तोड़ी देर के लिए अलग रखे भारत में एक भी कश्टोडियल देथ जेल में या थाने में रस्ता में किसी की भी कश्टोडियल देथ एक भी कश्टोडियल देथ हुई है तो उसकी मजिस्टेटियल जाच हुई है यह तो हमारे नियम में है इसमें किसी की किरपा कहां है गाजीपूर जेल में अगर कोई टीबी से भी मर जाएगा तो उसकी भी मजिस्टेटी यह यह हमारा नियम है कि कस्टोडियल डिट्स की जाच कराई जाएगी सुनिये ना परशनिया नहीं बनता है जब कस्टोडियल डि यह जाच का रिजल्ट है वो जाच ही इस लिए होती है कि जो कुछ है उसके मिट्टी डाल दिया जाए हम क्यों कहें हमको जो कुछ कहना है हम मनी सर्वोष न्याले के सामने कहेंगे हम आज तक के सामने कहें कि आप इसको दूसी तरह से परुष करके अफल वहां वकील सरकार का खड़ा हो कि देखें सामी तो मीडिया में यह कह रहे हैं हम जब एक मैटर सब जुडिश है देश के सर्वोष न्याले में सब जुडिश आज भी सब जुडिश है वहां से जो आदाश होगा हम माले के लेकिन अभी सर्वोष न्याले का कोई आदेश नहों और आप चाहते ह हो कि अपनी तरफ से किलिंचीट दे दे तो दे दीजिए मजिस्केट ने भी दे दिया आप भी दे दीजिए हमें इतराज नहीं है आप दे सकते हो लेकिन फैसला कोट में होगा हम लोग कोट में गए हैं और कोट तो इस पे सुनेगा कुछ कहेगा ना हम उसका इंतजार करे नहीं हम, अबन।